गुड इनिंग इस्टुडेंट्स चले बायोलाजी के अंतरगत हम कुल पाच अध्यायों का अध्यान कर चुके हैं इसके पसाथ हम पादप या वनस्मती विज्ञान के अंतरगत दूसरा अध्याय पढ़ेंगे और दूसरे अध्याय में हमको पढ़ना है पुस्पी पादपों की सारी रिकी अर्थात अध्याय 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 में हमको पुस्पी पादपों की सारी रिकी के बार में पढ़ना है इना टॉमी या फ्लावरिंग प्लांट्स तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि सारी रिकी या एना टॉमी किसे कहा जाता है देखे एना टॉमी दो सब्दों से मिलकर बना है एना प्लस टॉमी ठीक है यहाँ वरश्पती विज्ञान या बॉटनी की ही एक साखा होती है जिसके अंतरगर्थ हम पौधे के विभिन्न भागों के आंत्रिक सरशनाओ का ध्यान करते हैं और वरश्पती विज्ञान के जिस साखा में हम उनकी सरशनाओ का ध्यान करते हैं उसे सारी रिकी या एना टॉमी कहा जाता है सारी रिकी देखे एन ग्रिवन नामक वैग्यानी को सारी रिकी का जनक माना जाता है इसके बाद हम बात करेंगे उतक का उतकों के बारे में आप लोग कप्छा नवी में भी पढ़े हैं देखे उतक जिसे हम लोग टीसू काते हैं समानेता आप लोग को पता होगा कि जब एक से अधिक एक समान प्रकार की कोशिकाएं आपस में सम्मुह बनाती है और सभी कोशिकाएं एक ही समान कारे को सम्मुह को हम उतक काते हैं पता हम बोल सकते हैं कि उतक एक समान उत्पत्ती तथा विकास वाली को सिकाऊ का व्यवस्तित सम्मू होता है जो एक समान कार्य को संपन्न करते हैं उसे उतक कहा जाता है देखे उसके बाद आप लोगों को पता भी होगा है कि उतको, मतलब उतक सब्दका सबसे पहले प्रयोग किस ने किया था तो याद रखेंगे, बीचट नामक वैग्यानिक ने उतक सब्दका सबसे पहले प्रयोग किया था उसके बाद आप लोगों ने उतक के प्रकार भी पढ़े हैं देखे हम जानते कि विकास तथा कार्य की द्रिष्टिक अधार पर मतलब कौन सा उतक किस प्रकार से विक्सित होता है किनमे विभाजन होती है किनमे नहीं होता उसके अधार पर हम उतकों को दो सम्मूहों में विभाजित करते हैं पहला विभजियोतिक उतक मतलब विभाजन सिल उतक या मेरिस्टिमेटिक टीसू और दूसरा है इस्थाई उतक या पर्मानेंट टीसू चलिए तो सबसे पहले हम बात करेंगे विभजियोतक या फिर मेरिस्टिमेटिक उतक ये ऐसे कोशिकाओं के सम्मू होते हैं जो विभाजन की छमता रखते हैं या ऐसे कोशिकाओं जो सतर विभाजन सिल होती मतलब लगातार जिन में विभाजन होता रहता है तो उन कोशिकाओं के सम्मू हो को ही हम लोग विभाजियोत की उतक कहते हैं क्लियर हो गया विभज्योती उतक मतलब जिनमें लगातार विभाजन होता रहता है। क्लियर हो गया आप देखें विभज्योती को तक कहां पैया जाता है तो ये पादपों के उन भागों में पैया जाते हैं जो वर्धी होते हैं। वर्थी मतलब जहां लगातार वृति होती रहती है। चुकि इन उतकों से नए-नए कोशिकाएं बनती रहती है। इसलिए इन कोशिकाओं को या इन उतकों को निर्माणकारी उतक भी कहा जाता है। विभज्य उतक उतकों के निम्नलिखित लक्षड है। पहला, ये उतक सजीव होते हैं तथा इनकी कोशिकाओं की कोशिकाओं वित्ती पत्ली होती है। दुसरा, इन उतकों की कोशिकाओं में किसी भी कोशिकाओं बड़ी आकार के केंद्रक युक्त प्रोटोफलाजमा होता है। अर्थात इनकी केंद्रा बड़ी आकारवाली होती है तथा सभी कोसिका एक दूसरे के साथ सघंता से ब्यवस्तित होते हैं उसके बाद तीसरा लक्षण है कि इन उत्रकों में कोसिकाओं के मद्द किसी प्रकार की रिक्तिका नहीं पाय जाती रिक्तिका मतलब कोशिका एक दूसरे से सघंता से ब्यवस्तित होती है जिनके करण एक कोशिका से दूसरे कोशिका के बीच में किसी प्रकार का गेप या रिक्ताइस्थान नहीं पाया जाता है और यदि पाया भी जाता है तो वहाँ अत्यंत सुचमाकार की होती है खीक है उस फिर त्रिज्या समान होती है, क्योंकि सभी का अकार एक समान होता है, इसलिए हम उसको सम अकारी की या फिर सम्भ्यासी पोल सकते हैं, और कोशिकाव का जो अकार होता है, वो या तो अंडाकार होता है, या तो बहु कोडिक, बहु कोडिक मतलब जैसे सट कोडिया, ठीक है, उ उतक केवल विभाजित होती है और विभाजित हो करके अंगों, हैं नई कोशिकाय बनाती है, जिससे क्या होती है, अंगों या पादब भागों में वृत्धी होती है, ठीक है, ये कभी भी भोचपतार्थों का संग्रहन नहीं करते है, उसके बाद इनका अगला लक्षण है, उपाब चैय रुप से अत्यधी क्रियासिल होती चुकि इन कोशिकाव में लगतार वृत्धी विभाजन होता रहता है। वृत्धी विभाजन के लिए पोशक पतार्थों की आवस्यक्ता होती है जो उपाब चैय से प्राप्त होता है। इस कारण इन उतकों की जो कोशिकाव होती हो हमेशा उपाब चैय की द्रिष्टी सेत्यधी क्रियासिल होती है। ठीक है तो इस प्रकार से ये विभाजन उतक उतक के लक्षण है याद रखेंगे। चले, तो आगे हम विभज्योतक उतको के प्रकार के बारे में ध्यन करेंगे, तो देखे, विभज्योतक उतको को चार आधार उपर विभिणन प्रकारों में बाटा गया है, इनका पहला आधार है उत्पत्ति एवं विकास के अधार पर विभज्योतक के प्रकार, उत्पत्त इसका दुसरा अधार है इस्थिती के अधार पर विभज्योतक उतक तीन प्रकार के होते हैं सिर्थस्थ विभज्योतक उतक अंतर्विष्ट विभज्योतक उतक और तीसरा है पार्स विभज्योतक उतक ठीक उसके बाद तीसरा अधार है कारियों के अधार पर कारियों के अधार पर विभजयोतक उतक तीन प्रकार के होते हैं प्रोटोडर्म, प्राक कैम्बियम और फरण विभजयोतक उसके बाग चौथा है विभाजन के अधार पर विभाजन के अधार पर विभजयोतक तीन प्रकार के होते हैं इस्थिल विभज्योतक, पट्टिका विभज्योतक और सीरा विभज्योतक तो यहाँ पे हमने चार अधार उपर विभज्योतक उतक को बाटा है और प्रतेक अधार पर विभज्योतक उतक के तीन-तीन प्रकार है तो आगे हम इन प्रकारों को बारी-बारी से पढ़ते हैं और देखेंगे कि किस प्रकार के उतकों से कौन सी सरजना का विकास होता है यही आप लोग को इसमें याद रखना है नाम और उनसे विक्सित होने वाले सरजना का नाम ठीक है चले तो सबसे पहले पढ़ेंगे उत्पत्ति तथा विकास के अधार पर उतकों के प्रकार देखें आपको बताया क्या है कि उत्पत्ति और विकास के अधार पर विभज्योतक उतक तीन प्रकार के होते हैं पहला प्राक विभज्योता कुतक देखे ऐसे विभज्योता कुतक जो भुरूड़ी अवस्था में पाया जाता है या जिनका उत्पत्ती या विकास भुरूड़ोत भवार के समय या भुरूड़ी परिवर्धन के समय होता है उसे प्राक विभज्योता कुतक बोलते हैं मतलब सबसे पहले है ना उत्पन्न होने वाला विभजयतक उतक है जो जाइगोड से होता है ठीक है जाइगोड किसी भी जीव की पूर्वा वस्ता होती जो तुरत निसेचन के पसाद बनता है और निसेचन के पसाद को सिकाओ की ग्रुप से जो सबसे पहला उतक बनता है उसी प्राक विभज्योतक उतक से ही प्रारो तंत्र और जड़ तंत्र का निर्माण होता है उसके बाद दूसरा है प्रात्मिक उतक देखे प्राक विभज्योतक उतक फिर से विभाजित होती है और विभाजित होकर पुनाह नई उतक बनाती है जिसे हम प्रात्मिक विभज्योतक उतक काते हैं मतलब प्राग विभज्योतक उतक से बनने वाली या विक्सित होने वाली उतकों को प्रात्मिक उतक काते हैं ठीक है और ये उतक क्या करते हैं प्रारो तंत्र का अगरभाग बनाते हैं जिसको प्रारो हागर काते हैं और मुल तंत्र का अगरभाग बनाते हैं देखें प्राक विभजयतक उत्तक प्रारो तंत्र और मुल तंत्र बनाती है और प्रात्मीक विभजयतक उत्तक प्रारो का अगरभाग प्रारो रागर और मु दुद्यक विभज्योतक उतक है ना जो फ्रात्मिक विभज्योतक उतकों से विक्सित होती उसको दुद्यक विभज्योतक उतक आते और इस प्रकार के उतकों में कैंबियम कारक कैंबियम और अंत्रा पूली कैंबियम आता है ठीक है ये दुद्यक विभज्योतक से विक्सित करते हैं इस सिति के अधार पर विभज्योतक उतकों को तीन भागों में बाटा गया है पहला सिर्सस्त विभज्योतक उतक देखें सिर्सस्त मतलब होता है सिर्स भाग में पाया जाने वाले उतक ठीक है तो ऐसे उतक जो मूल के सिर्स भाग में या प्ररो के सिर्स भाग में य उसे सिर्धस्थ विभजयोतक उतक कहा जाता है, क्लियार हो क्या, देखे इन उतकों का कारे होता है, कि यदी मुल के अगरभाग पर ऐस्तित है, तो चढ़ के वृधधि में, और यदी प्ररोग के आगरभाग में इस्तित है, तो तना के लंबाय में वृध्धी करता है, उसक और जैसे जैसे इसाई उतक को मिवृत्ती होती है ये भी वृत्ती करते हैं उनको अंतरविष्ट विभज्योतक उतक काते हैं उसके बाद तीसरा है पार्श्वी विभज्योतक उतक आरोही आक्षे के पार्शो भाग में तब विक्सित होता है जब तने में दुत्याक वृत् और छुकि ये मुक्यक्ष्ये के पार्श्व दित्ता कंता है इसकारण। पर विभज्योतक उतकों को तीन भागों में बाटा गया है पहला आधीकत्व या प्रोटोडर्म ये ऐसे विभज्योतक उतक होते हैं जो आगे बायहत्वचा मतलब जड़िया तना के बायहत्वचा का निर्मार करते उसे प्रोटोडर्म या आधीकत्व काते उसके बाद दूसरा है प्राक एधा या प्रोकेंबियम देखे एधा मतलब प्रोकेंबियम होता है और ये ऐसे विभज्य उतक होते हैं जो जड तथा तना में सवानी उतक जैसे की केंबियम जालम तथा फ्लोयम का निर्माड करते उसे प्राग केंबियम या प्रो केंबियम उतक कहा जाता है उसके बाद तीसरा है भरण विभजियों तक या ग्राउंड मेरिस्टेम ये ऐसे उतक होते हैं जो विभाजन के फल स्वरूप हाइपोटर्मीस या अधस्तवचा वलकूट या कॉर्टेक्स अंतस्तवचा या इंडोटर्मीस तथा परिरंबया पेरिसायकल और पीत अथ्वा मज्जा का निर्मार करते ठीक है ये सब ही भरण उतक होते हैं जो जैलम और फलोयाम के बीच में पाय जाते हैं इस कारण इन्हें भरण विभजियोतक कहा जाता है चलिए चौथा प्रकार देखेंगे विभाजन के धार पर विभाजन के धार पर उतकों को कुना तीन भागों में बाटा गया है पहला इस्थूल विभज्योतक ये ऐसे उतक होते हैं जो जिनकी समझत को सिखाएं किसी भी तल से विभाजित करने पर विभाजित हो जाती है या जो सभी दिसाओं में विभाजित हो जाती है उन्हें इस्थूल विभज्योतक उतक काते हैं और इस प्रकार की उतक भूर तथ पत्तिका बनाते हैं तो यह एसे उतक होते हैं जिनकी समस्त कोशिका है आपत्नीक तल से काटने पर या विभाजित करने पर एक पत्तिका जैसे रशना बनाती है इसलिए इसे पट्टी का विभजयोतक उतक काते हैं और यह उतक जड तथा तना के बाहतवचा और पत्ती के पर्णव फलक का निर्मार करती है उसके बाद तीसरा है सीरा विभज्योतक उतक ये ऐसे उतक होते हैं जो केवाल एक ही तल से विभाजित होते हैं और ये तल से विभाजित नहीं होती ठीक है और ये आगे चल कर जड़ के विभज्योतक तथा तना के कांटेक्स और पीत का निर्मार करते हैं उसे सीरा विभज जोतक उतक काते तो इस प्रकार से हम आज के क्लास में विभज जोतक उतक पढ़े हैं ठीक है अगली कक्छा में इसके बाद आप लोग को इस्थाई उतक के बारे में बताया जाएगा तो सभी इतना टापिक अच्छे से पढ़िए और उदारन तथा कारियों को याद रखिए करते हैं?